हेलो दोस्तों, वेलकम टू न्यू वीडियो। दोस्तों अगर आप YouTube पे आके सर्च करोगे कार्टून फॉर लिटिल किड्स तो उसका रिजल्ट आपको जो दिखेगा, इन वीडियोस पे आप व्यूज देख सकते हो 88 मिलियन, 469 मिलियन, 184 मिलियन और यहाँ पर 3 बिलियन व्यूज हैं, यहाँ पर 13 मिलियन व्यूज हैं। यानी कि इस निच का जो पोटेंशियल है वो आप समझ सकते हैं कि कितना सारा व्यूज है, कितना ज़्यादा अर्निंग है। और हाँ, बहुत लोगों को लगता है कि किड्स कार्टून जो होता है वहाँ पर अर्निंग नहीं होता है, किड्स के कंटेंट में एड्स नहीं चलते हैं। तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ, देखिए अगर इनमें से किसी भी वीडियो को मैं ओपन करता हूँ, देखिए ऐड चला। पहला ही वीडियो मैंने प्ले किया और इसी पर ऐड चल गया। आप किसी भी वीडियो को प्ले करके देख सकते हैं, उस वीडियो में ऐड चलेगा। तो जिन लोगों को लगता है कि किड्स एनिमेशन हम बनाएंगे तो हमें अर्निंग नहीं होगी, वहां पर एड्स नहीं चलेगी, उनको मैंने गलत साबित कर दिया। इस चीज़ को आप कैसे करोगे, किस तरह से आपके किड्स वाले कंटेंट में भी ऐड आएगा, वो इस वीडियो में क्लियर करेंगे। किस तरह से आप ऐसे वीडियोज़ बनाओगे वो भी क्लियर करेंगे। उससे पहले एक और चीज़ मैं क्लियर करता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मैं इस चैनल पर आता हूँ और यहाँ पर वीडियोज़ में जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि हर एक वीडियो में इसके व्यूज़ देखिए 370 के और यहाँ पर 196 के, 87 के। यानी कि ये कोई ऐसा टॉपिक नहीं है कि आपके एक वीडियो में व्यूज़ आ गया तो काम बन गया, या फिर एक ही वीडियो चलता है बाकी वीडियोज़ में व्यूज़ नहीं आते, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर हर एक वीडियो में व्यूज़ आते हैं। यहाँ पर देखिए 1 मिलियन। और इसके बाद अगर मैं आपको एक और चैनल दिखाऊं और इसके वीडियो सेक्शन में जाऊं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि व्यूज़ कितने आते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए व्यूज़ इनके भी लाखों में चल रहे हैं। यहाँ पर एक और चैनल में अगर आपको दिखाऊं तो इसके वीडियोज़ में चलते हैं और यहाँ पर भी व्यूज़ जो ये पहला वाला वीडियो सिर्फ 4 घंटे पहले अपलोड हुआ है, तो इसको मत देखना। और वो भी 4 घंटे पहले 5000 व्यूज़ कम नहीं होते। और यहाँ पर 56 के, 74 के, 2 लाख, 2 लाख, 3 लाख के करीब है ये वीडियो और ये भी 1 लाख क्रॉस कर चुका है। यानी कि व्यूज़ बहुत ज़्यादा है, हर एक वीडियो में व्यूज़ आता है। ऐसा नहीं है कि एक वीडियो चल गया एंड बाकी जो वीडियोज़ हैं वो नहीं चलती हैं। हर एक वीडियो चलता है, हर एक वीडियो में व्यूज़ कंटिन्यूसली आते रहते हैं। तो अब बात करते हैं अर्निंग की कि यहाँ पर अर्निंग कितनी है। देखिए ये जो सब इन तीनों जो चैनल्स मैंने आपको दिखाया है इसमें से सबसे छोटा चैनल की अगर बात करूँ तो इस ये है 28 मिलियन और ये है 12 मिलियन और ये है 11 मिलियन, यानी कि ये चैनल सबसे छोटा है इन तीनों में से। सो अगर मैं अर्निंग की बात करूँ और आपको यही चैनल दिखाऊं तो ये सबसे छोटे चैनल का जो अर्निंग है वो है 32 के डॉलर से 580 के 18 के डॉलर, यानी कि यहाँ पर जो मिनिमम अर्निंग की बात हो रही है वो 32 के बता रहा है, यानी कि कम से कम पचास हज़ार डॉलर की अर्निंग ये चैनल कर रहा है हर महीने। उसको अगर आप इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पर देखिए फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स इन रुपीज़ अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पर देखिए thirty nine lakh sixty five thousand, यानी कि हर महीने 40 लैक्स की अर्निंग ये मिनिमम कर रहा है ये चैनल सिर्फ और सिर्फ किड कार्टून बनाकर। और इस चीज़ को आप भी कर सकते हो और हाँ, अपने Mobile से कर सकते हो। जी हाँ, ये काम आप सिर्फ और सिर्फ अपने Mobile से कर सकते हो और बिना कोई कॉपी पेस्ट के, बिना कोई कॉपीराइट स्ट्राइक के, बिना कोई कॉपीराइट क्लेम के आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता है। अगर इस तरह से अगर आप फुल वीडियो को वॉच कर रहे हो एंड आप काम कर रहे हो और उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम आया तो आप मुझे मेल करो, मैं आपके लिए हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन, मेल मत करो, Instagram में मैसेज करो तो मैं आपका हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल कर दूंगा। लेकिन हाँ, शर्त यही होना चाहिए कि आप फुल वीडियो देख रहे हो एंड जैसा जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा वैसा ही कर रहे हो, एक्स्ट्रा कुछ कर रहे हो, कुछ चीज़ें मिस कर रहे हो तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, उसकी लाइबिलिटी मैं नहीं लूँगा। जो चीज़ मैं बता रहा हूँ अगर आप वो कर रहे हो तो फुल गारंटी मैं लेता हूँ कि आपके साथ कुछ भी प्रॉब्लम होगा, आपका कोई भी टाइम बर्बाद होगा तो वो टाइम आपका मैं फिक्स करके दूंगा, कोई प्रॉब्लम आएगा वो प्रॉब्लम भी मैं फिक्स करके दूंगा, इतना मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद देखिए आपको करना क्या होगा। जैसा कि मैंने कहा कि आपके Mobile फ़ोन से आप इस चीज़ को कर सकते हैं, तो मैंने ले लिया है अपना Mobile फ़ोन एंड इसके बाद इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आप यहाँ से क्या करोगे। तो चलिए, मैंने अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है और मैं आ चुका हूँ प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आकर आपको सर्च करना है पोज मैक्स। आप स्पेलिंग देख सकते हैं P O S E M A X, pose max. आप जैसे ही सर्च करोगे ये पोज मैक्स नाम का जो एप्लीकेशन है ये ओपन होकर आ जाएगा। मैंने इसको ओपन करके इंस्टॉल भी कर लिया है एंड उसके बाद मैंने अपने इंटरनेट कनेक्शन भी इस फ़ोन का ऑफ कर दिया है। इसका रीज़न यही है कि एड्स बहुत ज़्यादा चलते हैं, ठीक है। सो इंटरनेट कनेक्शन को ऑफ करके भी आप काम कर सकते हो। मैं यहाँ पर ऐप को ओपन करता हूँ एंड इससे क्या होगा कि एड्स नहीं चलेंगे। यहाँ पर अलाउ करता हूँ, मैंने ऐप जो है फुल रिफ्रेश कर लिया है। जिस तरह से नया एप्लीकेशन जब आप ओपन करोगे तब जैसा लगता है वैसे, मतलब तब जैसे ऐप स्टार्ट होता है ऐप मैं वैसे ही स्टार्ट कर रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको अलाउ करना होगा एंड उसके बाद ये रहा ऐप जो है मेरा ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बंदा है और ये मेरा एनिमेशन नहीं है। एनिमेशन जो है आप खुद का बना सकते हैं, कैरेक्टर खुद से भी बिल्ड कर सकते हैं। यहाँ पर भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, उनका यूज़ आप कैसे करोगे वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन कैरेक्टर बनाने से पहले आपको एक चीज़ की ज़रूरत होगी, वो है बैकग्राउंड। बैकग्राउंड आप कैसे लोगे, कहाँ से लोगे, किस तरह से यूज़ करोगे, तो उसके लिए आपको सिंपल चले जाना है। यहाँ पर आ, मैं अब इसके लिए मुझे अपना इंटरनेट कनेक्शन भी ऑन करना होगा, तो मैं अपना इंटरनेट कनेक्शन को ऑन कर लेता हूँ। एंड फिर बैकग्राउंड के लिए मैं यहाँ पर जो चीज़ सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ वो है image search man. So image search man को मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ एंड यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ कार्टून बैकग्राउंड। तो चलिए कार्टून बैकग्राउंड मैंने सर्च कर लिया। यहाँ पर बहुत सारे बैकग्राउंड्स आ चुके हैं, लेकिन आप एक चीज़ देख सकते हैं कि ये जो बैकग्राउंड्स हैं ये कंप्लीट नहीं है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये एक मैदान है, सो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ एंड इसके बाद देखिए ये जो इमेज है वो किसी और का है, हालांकि कॉपीराइट इससे भी नहीं आएगा। आप चाहे तो इस इमेज का यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर आपको कॉपीराइट नहीं आएगा, गारंटेड है। लेकिन इस चीज़ को और भी सेव करेंगे, वो कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैं काइनमास्टर में आऊँगा एंड काइनमास्टर में आने के बाद यहाँ पर प्लस करेंगे, सिक्सटीन नाइन करेंगे और अब यहाँ पर जो पिक्चर मैंने डाउनलोड किया उसको मैं यहाँ पर ले लूँगा, ठीक है। ये हो गया मेरा इमेज, लेकिन इसके साथ मुझे अब कुछ चीज़ें ऐड मैं करूँगा। आप चाहे तो कुछ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज़ ऐड करके दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ कार्टून ट्री। यहाँ पर ये रहा कार्टून ट्री। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारे कार्टून के ट्री मुझे मिल चुके हैं, तो मैं यहाँ पर इसको लूँगा एंड इसको यहाँ पर देखिए ड्रीम्स टाइम का एक लोगो है, सो मैं इस इमेज का यूज़ नहीं करूँगा। मुझे ऐसा इमेज चाहिए जहाँ पर कोई लोगो नहीं है। शायद इस इमेज पर कोई लोगो नहीं है, जी हाँ। सो मैं इस इमेज को डाउनलोड कर लूँगा एंड फिर मैं यहाँ पर आऊँगा और लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद मीडिया में जाएंगे एंड पिक्चर्स में जाकर इस इमेज को मैं डाउनलोड कर लूँगा। तो यहाँ पर ये जो इमेज है ये मेरा रेडी हो चुका है। अब देखिए ये एक इमेज आ गया और इसके साथ इसके बाद मैं फिर से एक बार जाऊँगा इमेज सर्च मैन में और यहाँ पर बैक करेंगे और सर्च करेंगे कार्टून होम। यहाँ पर मैं जस्ट आपको चीज़ें दिखा रहा हूँ, आप कुछ भी अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला होम नहीं, ये वाला नहीं, ये वाला होम मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और यहाँ पर किसी चीज़ का लोगो भी नहीं है। सो मैं इस होम को डाउनलोड करता हूँ एंड अब मैं जाता हूँ फिर से अपने काइनमास्टर में और यहाँ पर मैं लेयर में जाऊँगा, मीडिया में जाऊँगा और यहाँ पर पिक्चर्स में जाकर इस होम को मैं ले लूँगा, लेकिन इसका बैकग्राउंड जो है वो रिमूव्ड नहीं है। कोई बात नहीं, इसके लिए मैं सिंपल जाऊँगा अपने क्रोम ब्राउज़र में और क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद मैं इसका बैकग्राउंड रिमूव कर लूँगा। क्रोम ब्राउज़र में जा रहा हूँ एंड इसके बाद रिमूव डॉट बी जी वाला वेबसाइट में आएंगे, अपलोड इमेज करेंगे और फिर ये वो इमेज है, इसको डन कर देंगे और अब देखिए हमारा जो बैकग्राउंड है वो रिमूव होके आ जाएगा। सो अब इसको मैं सिंपल यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ और हमारा इमेज डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। तो अब मैं फिर से जाऊँगा यहाँ पर, मतलब काइनमास्टर में लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, डाउनलोड से इस इमेज को ले लेंगे। अब देखिए ये इमेज जो है वो मेरा रेडी हो चुका है। तो देखिए अब इस इमेज में जो एलिमेंट्स है वो आप देख सकते हैं। एक बैकग्राउंड इमेज है, एक ट्री है और एक होम है, एक घर है। तो यहाँ पर तीन चीज़ें मेरे पास हैं, तो तीनों के तीनों चीज़ें मेरे नहीं है, तीनों के तीनों चीज़ें किसी और की नहीं है। मैं किसी और का चीज़ यूज़ नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं अपना क्रिएटिविटी यूज़ कर रहा हूँ। किसी और का इमेज लेकर मैं उसको अपनी तरह से बना रहा हूँ। तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि अगर आप सिंपल एक इमेज का यूज़ करोगे आपको कॉपीराइट तब भी नहीं आएगा, और अगर आप तीन इमेज का या फिर चार इमेज का या फिर एटलीस्ट दो इमेज का भी यूज़ कर रहे हो एक सीन बनाने के लिए, तो आपको कॉपीराइट बिल्कुल भी नहीं आ सकता। इम्पॉसिबल है कि इस तरह से काम करने के बाद आपको कोई कॉपीराइट क्लेम या कोई कॉपीराइट स्ट्राइक दे दे। सो, मेरा ये जो सीन है वो रेडी हो चुका है, तो मैं अब इसको एक्सपोर्ट कर लूंगा एंड यहाँ पर एक्सपोर्ट कर लिया। तो ये सीन मेरा एक्सपोर्ट हो रहा है। तो जब सीन आपका एक्सपोर्ट हो जाएगा तब हम कार्टून बनाने में फोकस कर सकते हैं। इसके लिए मैं अब जाता हूँ, सबसे पहले तो मुझे मेरा इंटरनेट कनेक्शन को ऑफ करना पड़ेगा, वरना बहुत सारे एड्स चलते हैं यहाँ पर। और अब मैं जाता हूँ अपने पोज मैक्स वाले एप्लीकेशन में और यहाँ पर मैं इस एप्लीकेशन में आ चुका हूँ। यहाँ पर देखिए कैरेक्टर जो है वो मेरा एक है यहाँ पर। इस चीज़ को आप इस तरह से मैं दिखा रहा हूँ आपको कि यहाँ पर कितना सारा पॉसिबिलिटीज़ अवेलेबल हैं, ठीक है। कोई बात नहीं, मैं आपको बाद में क्लियरली दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए ऊपर जो कैरेक्टर दी हुई है ये वो कैरेक्टर्स है जिनको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, और नीचे जो कैरेक्टर्स दी हुई हैं ये वो कैरेक्टर्स हैं जिनको आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते, लेकिन ये कैरेक्टर्स ऐसे ही बहुत अच्छे लगते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं ऊपर वाले कैरेक्टर में जाता हूँ तो मतलब इस वाले कैरेक्टर में अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर आर्म लेंथ जो है कि इनका हाथ कितना बड़ा होगा कितना छोटा होगा, ये सारा चीज़ आप कर सकते हैं। हेयर होगा कि नहीं होगा, और क्लोथ्स क्या होगा, और हेयर के कलर क्या होगा, सब कुछ चीज़ें आप यहाँ पर, या फिर ये जो cartoon है इसका कलर क्या होगा, ये सारे के सारे चीज़ें आप यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप सेव लोड कुछ भी कर सकते हैं, बॉडी साइज क्या होगा, सब कुछ आप यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और ईयर्स के पोजीशन कहाँ पर होगा, ये देखिए कान ऊपर नीचे हो रहे हैं, ठीक है। और तो हर एक चीज़ आप यहाँ पर सब कुछ जो है अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये ऊपर जितने भी कैरेक्टर्स दी हुई है यहाँ पर आप हर एक कैरेक्टर को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो ये रहा, ये जो है ये अपने कैरेक्टर्स हो गए। लेकिन मैं इन सारे कैरेक्टर्स का यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुशी नहीं मिल रही है। लेकिन यहाँ पर जो कैरेक्टर्स दी हुई है हर एक कैरेक्टर कमाल का है, जिनको आप कस्टमाइज़ तो नहीं कर सकते लेकिन कस्टमाइज़ करने की ज़रूरत भी नहीं है। देखिए ये जो कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर को आप से पहले तो चारों तरफ से एक बार देख लीजिए कि ये कैरेक्टर देखने में कितना अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर नीचे देखिए लाइट्स का शेडो का कुछ ऑप्शन है, अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो आपका साइड में जो है शेडो बन रहा है, जिस शेडो की हमें ज़रूरत फिलहाल तो नहीं पड़ेगी शायद। सो ये सारे ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। खैर मैं यहाँ पर ये जो कैरेक्टर है इसको पिक कर लेता हूँ एंड फिर मैं बैक करता हूँ। अब इसके बाद देखिए अगर मैं यहाँ पर सेटिंग्स में जाता हूँ एंड यहाँ पर ग्रिड को मैं नो ग्रिड करता हूँ एंड यहाँ पर बैकग्राउंड कलर को अगर मैं ग्रीन कर लेता हूँ, ये देखिए ये रहा मेरा ग्रीन कलर, मतलब अब यहाँ पर जो भी होगा वो green screen में होगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पर बैक करता हूँ एंड आप जो है इस कैरेक्टर को यहाँ पर देखिए नीचे जो तीन लाइंस दी हुई है, सबसे पहले ये जो इस साइड का जो लाइन है अगर आप इसको ऐसे करेंगे तो ये कैरेक्टर आपका ऐसा होगा। अगर आप ये जो बीच में जो लाइन है यहाँ पर इस कैमरे वाले आइकन पर टच करके अगर आप करेंगे तो आपका कैरेक्टर इस तरह से मूव करेगा। तो ये देखिए इस तरह से मूव करेगा। एंड ये जो यहाँ पर जो कैमरा का आइकन है अगर आप इसको करेंगे तो आपका कैरेक्टर बड़ा होगा। तो मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ थोड़ा सा, ये रहा मेरा कैरेक्टर बड़ा हो गया। अब यहाँ पर मेरा कैरेक्टर जब रेडी हो जाए उसके बाद मुझे यहाँ पर एनिमेशन में जाना है और एनिमेशन में जाने के बाद यहाँ पर देखिए हर एक चीज़ का हर एक एनिमेशन जो है वो यहाँ पर रेडी है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर डांस करता हूँ तो देखिए ये बंदा जो है डांस करने लग रहा है। अगर आप डांस भी एक टाइप का नहीं है, बहुत से टाइप का है। देखिए यहाँ पर एक डांस है, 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 ये रहा किक है। यानी कि हर एक ऑप्शन जो है यहाँ पर अवेलेबल है, आप किसी भी ऑप्शन का सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए वाक है और यहाँ पर भी एक वाक है और जो चल रहा है तो चलने का स्टाइल भी आप मतलब जिस साइड से चाहे आप उस साइड से कैप्चर कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपके पास कोई ऐसा सीन है कि बंदा ऊपर से चल के आ रहा है तो और कैमरा उसके बाद इस तरह से मूव होके आ रहा है, तो आप उस चीज़ को कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। यहाँ पर जो है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या बंदा अगर सामने की तरफ चल के आ रहा है तो यहाँ पर मैं इसको इस तरह से कर दूंगा तो बंदा सामने की तरफ चल के आएगा। यहाँ पर अगर आपको और भी इसको छोटा कर देते हैं, छोटा करने से क्या होगा कि फुल जो एनिमेशन है वो स्क्रीन के सेंटर में हो रहा है तो फैसिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन मैंने यहाँ पर जो बैकग्राउंड लिया था, अगर आपको याद होगा, मेरा बैकग्राउंड जो है काइनमास्टर के अंदर वो इस टाइप का बैकग्राउंड है ना। सो यहाँ पर मैं अगर इसको साइड में चलना इस तरह से चलाऊँ तो मुझे ज़्यादा प्रेफर होगा, मतलब तो मेरे सीन पे जो है वो अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ पर अब देखिए एकदम नीचे के साइड एक एरो है, यहाँ पर नीचे राइट साइड पर यहाँ पर एक एरो है। अगर मैं इस एरो को प्रेस कर देता हूँ तो सब ऑप्शंस जो है वो हट जाते हैं एंड मेरा सिर्फ ये चीज़ जो है आ चुका है, सिर्फ green screen के ऊपर मेरा कैरेक्टर। अब आपको इसी कैरेक्टर को जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेना है, इस स्क्रीन को स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेना है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग जैसे मेरा तो ऑलरेडी चल ही रहा है, सो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होने के बाद आपको जितना टाइम तक स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है उतने टाइम तक स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के बाद, मतलब जितना लंबा आपका सीन होगा उतने टाइम तक स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के बाद आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑफ कर देना। एंड उसके बाद जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑफ करने के बाद आपको जाना होगा अपने काइनमास्टर में। तो चलिए चल के दिखाते हैं। तो चलिए काइनमास्टर में तो हम आ चुके हैं एंड यहाँ पर मैं फिर से एक बार सिक्सटीन नाइन करता हूँ और यहाँ पर एक्सपोर्ट में जाएंगे और वो वाला जो सीन है उसको लेंगे, मतलब जो सीन मैंने अभी बनाया उस सीन को लेंगे। एंड इसके बाद लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और स्क्रीन रिकॉर्डिंग, मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग अभी अभी जो मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड किया उसको मैं यहाँ पर ले लूँगा। तो चलिए मेरा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो रेडी हो चुका है। एंड इसके बाद जो है मैं नीचे आऊँगा एंड क्रॉपिंग पे आएंगे एंड ऊपर जो ब्लैक टाइप का दिख रहा है उसको यहाँ तक कट कर लेंगे एंड इसको यहाँ तक कर लेंगे एंड डन कर देंगे। और इसके बाद इसको थोड़ा बड़ा करेंगे एंड यहाँ पर क्रोमा की में आएंगे, क्रोमा की को एनेबल करेंगे और अब मैं इस जो इमेज है इसको मैं ठीक से फिक्स कर लूँगा। एंड यहाँ पर मैं इस चीज़ को पहले तो ये जो बैकग्राउंड मेरा है इसको थोड़ा बड़ा कर देंगे और थोड़ा और बड़ा करेंगे एंड इसके बाद इसको मैं एकदम स्टार्टिंग में लेके आऊँगा और अब मैं यहाँ पर इसको इधर लेके आऊँगा एंड इसके बाद मेरा यहाँ पर जो बैकग्राउंड ख़त्म होता है मैं यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर जो चाबी का साइन है इस पर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं इसको लेके चला आऊँगा एकदम फ्रेम के बाहर। सो अब ये रहा। तो अब अगर मैं इसको प्ले करता हूँ तो देखिए ये कैसा लग रहा है। देखिए ऐसा लग रहा है कि ये पैदल जा रहा है एंड देखिए कितना अच्छा लग रहा है और कितनी अच्छी तरह से ये मेरा एनिमेशन जो है वो रेडी हो चुका है, ये बाहर चला गया। अगर आप इसको और भी फास्ट करना चाहे तो और फास्ट कर सकते हैं, अगर स्लो करना चाहे तो स्लो कर सकते हैं। इसके बाद और भी बहुत टाइप के जो एनिमेशन है वो इस एप्लीकेशन में अवेलेबल है। आप किसी भी टाइप का जो एनिमेशन यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए टॉक यहाँ पर बात कर रहा है, यहाँ पर पंच है, पंच तो मैंने आपको पहले ही दिखाया है। बहुत टाइप के यहाँ पर एनिमेशन है। यहाँ पर देखिए ये ज़ॉम्बी टाइप से कुछ आगे जा रहा है, इसको अगर आप यहाँ पर छोटा करेंगे कैरेक्टर को तो और भी अच्छी तरह से देख पाएंगे। यहाँ पर पुश है, धक्का दे रहा है कुछ, तो हर एक तरह का क्राई है, यहाँ पर रो रहा है। अगर आप इसको अपनी तरफ मूव करवाएंगे तो देखिए यहाँ पर ये रहा बंदा रो रहा है और यहाँ पर गाना गा रहा है। सो यहाँ पर हर एक चीज़ का पॉसिबिलिटी है, हर एक चीज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं बहुत इजीली। ये ऐप आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही इजी है इस ऐप का यूज़ करना। जिस तरह से मैंने एक कैरेक्टर का यूज़ किया उसी तरह से आपको दूसरा वाला एक और कैरेक्टर ले, लेना है। जैसे कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं इस कैरेक्टर को लेता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे नॉर्मल कैरेक्टर्स और भी है, देखिए कितने सारे कैरेक्टर्स हैं। यहाँ पर ये वाला कैरेक्टर भी आप ले सकते हैं। अगर आप इसके साइज़ को छोटा करेंगे एंड फिर यहाँ पर फिर से एक बार एनिमेशन में जाएंगे और इसका भी वाक ले लेते हैं। कहाँ पर गया इसका वाक, ये देखिए इनका वाक यहाँ पर दोनों टाइप के है, तो मैं इस टाइप को सिलेक्ट करता हूँ। एंड इसके बाद मैं यहाँ पर आता हूँ और ये देखिए ये बंदा वाक कर रहा है, मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और इसको रिकॉर्ड करने के बाद चलिए चलते हैं फिर से एक बार अपने काइन मास्टर में और इसको वहाँ पर ऐड करके देखते हैं। तो अब मैं आ चुका हूँ अपने काइन मास्टर में एंड यहाँ पर फिर से एक बार मीडिया में जाएंगे और यहाँ पर इस चीज़ को मैं ले लूँगा। और यहाँ पर ये जो है ये मेरा उल्टा जो है रिकॉर्ड हो चुका है। सो मैं इसको सिंपल रोटेट एंड मिररिंग में जाऊँगा और यहाँ से मैं इसको रोटेट करके सीधा कर लूँगा। एंड यहाँ पर उफ मैंने एक गलती कर दिया, इन भाई साहब को मैंने सीधा से वॉक करवा दिया, कोई बात नहीं। यहाँ पर आप इस चीज़ को भी सीख जाएंगे और अच्छा होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले तो इसका green screen को मुझे रिमूव करना होगा। सो क्रोमा की पे आएंगे एंड यहाँ पर इसके जो green screen है इसको मैंने रिमूव कर दिया। एंड अब देखिए इसको मैं यहाँ पर पहले तो छोटा कर लेता हूँ और यहाँ पर कर देता हूँ। अब देखिए ये इसको मैं यहाँ पर की फ्रेम में आता हूँ और यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए अब ये देखने में कैसा लग रहा है। देखिए यहाँ पर ये आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि वो धीरे धीरे कैमरे के पास आ रहा है और यहाँ पर पीछे वो जा रहा है और ये पास आ गया, वो निकल गया।
और ऐसा लगा कि ये जो है, ये मेरा मोटू जो है वो भी कैमरे से निकल गया, वो इतनी करीब आ गया कि वो कैमरे से निकल गया। सो इतनी इजीली यहाँ पर आप एनिमेशन वीडियोस बना सकते हैं। सिर्फ एक एप्लीकेशन की मदद से आप यहाँ पर एनिमेशन वीडियोस बना सकते हैं। बच्चों के लिए काफ़ी इन मतलब काफ़ी अच्छे अच्छे एनिमेशन आप क्रिएट कर सकते हैं। और हाँ, अब मेड फॉर किड्स वाला जो सीन है उसको क्लियर कर लेते हैं। अगर आपको आपकी अर्निंग बढ़ानी है तो आप अपने वीडियोस को मेड फॉर किड्स सिलेक्ट मत करो, नॉट फॉर किड्स करो। इससे क्या होगा कि आपकी अर्निंग ज़्यादा होगी, जितने लोगों तक पहुंचेगा वीडियो वहाँ पर फुल एड्स चलेगा और यूट्यूब ये खुद से नहीं डिसाइड करेगा कि आपका वीडियो बच्चों के लिए है या नहीं है। अगर आप अपना वीडियो को मेड फॉर किड्स नहीं करते हो, जैसा कि जो भी एग्जाम्पल मैंने आपको दिखाए हैं वो अपने वीडियो को मेड फॉर किड्स नहीं करते हैं, यूट्यूब आपके वीडियो को फिर भी बच्चों तक पहुंचाएगा और आपके व्यूज़ ज़्यादा आएंगे। लेकिन अगर आप मेड फॉर किड्स सिलेक्ट करते हो फिर भी आपकी अर्निंग होगी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा कम हो सकता है। और अगर आप सिलेक्ट नहीं करते हो, अगर आप करते हो नॉट फॉर किड्स, तो आपकी अर्निंग बहुत ही ज़्यादा होगी। सिर्फ कहानी सोचो और बैकग्राउंड पे थोड़ा सा ध्यान दो और कैरेक्टर्स पे थोड़ा सा ध्यान दो, बाकी आप इजीली इन सारे काम को कर सकते हैं। और अगर आप खुद का कैरेक्टर बनाना चाहते हैं तो मुझे वो आता है, मैंने आपको दिखाया था बर्ड्स वाला कैरेक्टर किस तरह से आप बना सकते हो। अगर आपको ह्यूमंस बनाना भी सीखना है तो मुझे कमेंट करो, मैं आपको सिखा दूंगा किस तरह से आप ह्यूमंस वाला कैरेक्टर्स बना सकते हो। तो बाकी इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आप सीख पाए होंगे। मेरा तबीयत थोड़ा ख़राब है इसलिए वॉइस स्लो भी जा रहा है और आ, क्या क्या मतलब स्लो बोल भी रहा हूँ, सो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा इस चीज़ के लिए। बाकी उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। इस वीडियो में इतना ही, आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में।
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.